जाहिन दोस्तों स्वागत है आज की क्लास और आज की क्लास है हिमाचल प्रदेश की नदियों से जुड़ी होगी क्लास तो हिमाचल प्रदेश की जो है मैतपूर्ण नदियों को लेकर आ रहा हूं और मैतपूर्ण क्या सभी नदियों के बारे मैं आपको आज ध्यान किएगा सबसे पहले हिमाचल की जो है वो नदी का नाम आ रहा है वो है ब्यास नदी तो हिमाचल की जो पहली नदी का नाम मैंने लेके चल रहा हूँ ब्यास नदी और ब्यास नदी का जो वैदिक नाम है वो है अर्जकिया क्या नाम है जी अर्जकिया है संस्कृत में क्या ना ट्रहाइनाय क्लास है तो आपने दिमाग में डालेएनी है कि व्यास नदी का वेडिक नाम अरजकिया है और संस्कृत में नाम वो विपाशा है जल ग्रहन शंता कितनी है तो 126 किलो मिटर की शंता है और इसकी लंबाई कुल कितनी है तो ये 460 किलो मिटर लंबाई है और हमीर हिमाचल परदेश में जो है ये 256 किलो मिटर जो है वो बहती है परवेश्थान की बात करते हैं हिमाचल परदेश में जो है इसका व्यास नदी जो है बजोरा से मंडी में और संधोर मंडी और हारसी पत्र जसिंपूर से जो है वो कांगडा में परवेश करती है और कांगडा के मिर्थल के नामक स्थान से जो है हिमाचल को ये छोड़ देती है और ये पंजाब के फिरोजपुर जिले के हरी का पतन नामक स्थान पर जो है वो जाकर सतलज नदी के साथ जो है वो मिल जाती है ये है हिमाचल की ब्यास नदी का इतिहास तो आपके इसाब से अगर वीडियो अच्छी लगे तो जरूर इसको शेयर करना कि सभी बच्चों को जो है हिमाचल की नदीयों के बारे में जो है वो सब को ग्यान हो जाए ठीक है नेस्ट आजाता है ब्यास नदी की कुछ सहायक नदियां है जैसे कि बनेर, बाणगंगा, लूनी, पारवती, सैंज, तीर्थन, हरला, उल, सुकेती, चक्की, गज, आदी ये सभी जो है सहायक नदियां है ब्यास नदी के और सबसे पहले है सैंज नदी, ये कुलू में बहती है, ठीक है ये स्पिती के सुपा कनी चोटी से निकलती है और लारजी जो डैम आपने सुना होगा, बांध के पास जो है वो ब्यास नदी में जाकर मिल जाती है ठीक है जी, और उसके बाद आती है, नेक्स्ट आती है, हारला नदी, जो कि कुलू बहुंतर, बहुंतर एरबोर्ट भी है यादखना भूंतर के पास जो है व्यास नदी में मिलती है कौन सी नदी मिलती है हारला नदी कुन सी बेटा हारला नदी किसे मिलती है व्यास नदी से मिलती है कहां पे कुलूब भूंतर के पास ठीक है नहीं चाहता है तीर्थन नदी तीर्थन नदी जो है पीर पंजाल की श् और व्यास की सबसे बड़ी सहायक नदी है Important रहेगा question की व्यास की सहायक बड़ी सहायक नदी कौनसी है तो वो नदी है आपकी पार्वती नदी बचो कौनसी पार्वती नदी और यह मानत तलाई जھیल से निकल कर जो है वो शीषम में जो है ब्यास नदी में जो है वो गिरती है और मनिकर्ण और कसोल बहुत ही एक रमनीक स्थान है ट्रैकिंग के लिए और दूर दूर से जो है वो यहां पर घूमने के लिए आते हैं प्रेटक और उल, उल की बात करें तो यह कुलू जिले के नंगवाई जिले से छोड़ कर बजोरा से कुलू के पास है बजोरा वहां से मंडी में परवेश करती है और उल नदी जो है वो पडों के पास जो है मंडी के पास वहाँ पर व्यास नदी के साथ जो है वो मिल जाती है मिक्स हो जाती है बनेर खड बेकर खड जो है वो संधोल मंडी के पास जो है वो मिलती है ब्यास नदी में ऐसे ही जुरिनी खड है जो पंडो के पास मिलती है कांगडा जिले में जो है ब्यास संधोल के पास जो है मंडी को छोड़कर जिसिम्पुर हारसी पत्त से जो है कांगडा मैं परवेश करती है और यही ऐसी नदिये जो की हमिरपुर जिले की हमिरपुर जिले से जो है वो यह कांगडा और हमिरपुर की बॉडर लाइन भी बना देती है याद रखना इसी परकार से कांगडा मैं की मैं ब्यास की सहाइक नदियां कौन कौन सी है दे खट कहां से है हमिर्पुर में यह ब्यास की साइख नदी आए कां से हमिर्पुर वालों की है चक्की खट पठान कोट के पास जो है ब्यास नदी में मिलती है ठीक है जी चक्की फुल भी है वहां पर आपको पता है आपने सुना होगा यह थी है हमारी ब्यास नदी अब आती है आगे भी बताना अपने दोस्तों को कि वो भी इसको देखे वैदिक नाम सबसे पहले याद रखिए चिनाव नदी का वैदिक नाम क्या है आस्कनी, क्या नाम है आस्कनी संस्कृत में क्या नाम है चंद्रप्रभा, क्या नाम है जी चंद्र प्रभा जल ग्रहन शमता कितनी है बच्छतर सो वर्ग किलोमेटर जो है वो ये चलती है ठीके जी लंबाई कितनी है पुल लंबाई 1200 किलोमेटर है पंगर हिमाच्र प्रदेश में ये सिर्फ 122 किलोमेटर चलती है कितनी है 122 किलोमेटर चलती है बच्छो और प्रवे तांडी नामक स्थाने लाहॉल्स पिती नामक स्थान पर मिलने से बनी है और भागा नदी बाला लाचल दर्रे के बीच समीप जो है सूरज ताल से निकलती है कहां से निकलती है सूरज ताल दर्रे से निकलती है कौन सी भागा नदी और चंदरा नदी जो है वो चंदर ताल ज से निकलती हैं ये दोनों अलग अलग जगाओं से नदिया निकलती हैं तांदी जगा पर मिलती हैं और ये जो मिलती है तो ब्यास नदी का जो चिनाब नदी का जो है वो उद्गम होता है ठीक है तो मियार नाला और तवी नली और सैंचु नाला ये इसके सहायक नदियां हैं ये नदीया पांगी घाटी से भुर्जिंग नामक स्थान जो है, वहाँ से चमबा में परवेश करती हैं और संसारी नाला से चमबा जिरे को छोड़ कर कश्मीर के ओडर घाटी कहाँ पे ओडर घाटी में परवेश करती है, और जल ग्रहन शम्ता की अगर बात करें दिश्टी से तो हिमाचल की सबसे बड़ी नदी है जल ग्रहन शम्ता में यानि कि अधिक मात्रा में पानी हो नहीं है तो यह आज रखेगा जल ग्रहनत में जो है वो आपकी कौन सी नदी आई? चिनाव नदी आई? रावी नदी कौन सी नदी आ रही है बचो? रावी नदी बहुत अच्छे से याद रुकिए वैदिक नाम परुष्णी संस्कित में नाम इरावती जल ग्रहन शम्ता पांच जार चार्सो इक्यावन कुल लंबाई सासो बी मगर हिमाचल में कितनी? 158, 158 उद्गमस्थान रावी का उद्गमस्थान का है? बड़ा बंगाल तहां पर बड़ा बंगाल जो की जिला कांगड़े भादल और तांत गिरी दो हिम खंड है गलेशियर हैं बड़े-बड़े उन गलेशियरों से बना है ये सयुक्त रूप से बनी है रावी नदी चंबा के खैरी नमकसान जहां पर चमेरा डैम है याद बनाई इस बात से हिमाचल परदेश में निकल कर जम्मू कश्मीर में वहां से जो है वो प्रवेश करती है और पीर पंजाल की शिंकला को धोला धार से अलग भी यही नदी करती है और अंत में ये पाकिस्तान में जो है चिनाव नदी में जाकर मिल जाती है चंबा शहर जो है इसी के दाएं किनारे पर स्थित है आप जब भी जाएं चंबा तो इसके किनारे पर ही देखेंगे साथ-साथ पर रावी नदी भी आपको दिखेगी रावी नदी की सहायक नदियां सबसे पहले आ रही है बुद्धिल खड जो की कुगती खड और मनिमहेश खड के हडसर नामक जाए हडसर जो है भरमौर के साथ में पड़ा ठीक है नामक स्थान पर जो है संदम पर बुद्धिल खड बनती है और ये खड जो है खडा मुख के पास मिलती है पिर नेक्ट आती है अवाडी खड जो की सुल्तान पुल के पास तथा मांगला खड शीतला पुल के पास रावी नद में मिलती है तुंडाह खड और चनेर खड जो की दुल्ची के पास जो है तलसुई से जो है रावी नदी में मिलती है साल खड यह सभी खड़े जो है यह रावी नदी में आकर मिलती है वो बता रहा हूँ हाल खड और की की खड के साहों के समीप जो है संगम से जो है साल खड का जो है निर्मान हुआ है और यह खड जो है बालू नामकस्तान पर जो है साल खड रावी नदी से जो है जाकर मिल जाती है इसी प्रकार से बैरा खड है तो अपर चुराह से निकलती है बैरा खड और जल धाराओं से मिलकर यह जोटी छोटी कुल वगेरा और उन धाराओं से बनी है और तीसा खड भी खकडी नामक जो स्थान है उस पर बैरा खड पर ही आकर मिलती है इसी प्रकार से सैयूल खड है जो कि सहानी खड विधडो खड और जुम्वास खड से जो है आकर मिलती है और स्यूल खड से आकर मिलती है और चमबा में ये बैधी है lower चुराहम की बात करें कि चोहडा नामक स्थान पर जो है सयुल नदी जो है वो रावी नदी से जो है वो मिलती है यह सभी नोड्स अगर आपने लेने हैं इस परकार के तो आप हमारी एप्रिकेशन पर आप अराम से जो हैं देख सकते हो और प्रपरली नोड करिए इन कोश्चन को कैसे कैसे यह चल रहे हैं आपके ठीक है सत्लुज नदी पहले वैदिक नाम याद रखना है बच्चो शतुद्री और संस्कित में शतुद्र जल गरांड शम्ता बीस हजार वर किलो मेटर लंबाई की बात करें तो 1448 किलो मेटर है मगर हिमाचल में सर्फ 320 किलो मेटर यह बहती है उद्गम स्थान की बात करें तो तिबत के पास मांस रोबर जील के दक्षिन में राकस्ताल जील से यह निकलती है और सत्लुज शिपकी दर्रे के नौर के पास हिमाचल परदेश में परवेश करती है यानि की जासकर और ब्रिहद हिमाले यह सुरी हिमाचल को के बीच से काड़ते हुए यह परवेश करती है दोनों को ठीक है सत्लुज नदी जो है बिलासपूर के भाखडा गाओं के पास हिमाचल में जो है की सीमा को छोड़कर जो है वो पंजाब में परवेश करती है सत्लुज नदी की सहायक नदीयों की बात करें तो बसपास पिती नदी और भावा यह हिमाचल की सबसे लंबी नदी भी है कौन सी? सत्लुज नदी चोर नामक स्थान है एक जो की शिमला में परवेश करती है और बिलासपुर में एक सोल नामक स्थान पर ठीक है? परवेश करती है भाख़ा बांध जो है सत्लुज नदी पर ही बना है और एशिय का सबसे उंचा बांध है जो की 1963 में बनाए गया था कब बनाए गया था? 1963 सतल नदी की सबसे बड़ी कृत्रिम जो जील बनाई गई है वो कृत्रिम जील है ये गोविंद सागर जील कौन सी है गोविंद सागर जील जो की सतल नदी पर ही बनाई गई है अंत में ये नदियां जो है सिंदु नदी में ही मिलती है ये भी कौन सी नदी में आकर मिली है सिं नदी में मिलती है और कर्चम जो है वो हिंदुस्तान और टिबत के पूर्व उत्तर में स्थित है स्पिती नदी, स्पिती यानि कि कुझ्जों श्रिंखला से निकलती है और तेगबो और कवजिया स्पिती की सहाइक नदियां है और स्पिती नदी जो है वो सतलुज के नामगिया यानि किनौर में मिलती है और हासी और धनखड गुंपा स्पिती नदी में से ही पर हिस्तित है ठीक है जी और होरली खड होगली ये भी सत्रुजा जी की सायक है नदी और या खड बोलो तो ये रामपुर्बु शहर में जाकर मिलती है ठीक है सत्रुज के साथ सजनल नजी फिसू गाओं के पास जो है मंडी जिले में भी परवेश करती है हर जगा से जारी है या याद रखना है इस नदी को नेस्ट आती है यमुना नदी वैदिक नाम है कालंदी यामी भी बोलते हैं इसको ठीक है जल गरंड शमता है 2320 लंबाई 1525 हिमाचर प्रदेश में सिर्फ ये 22 किलो मिल्ट चलती है इसलिए सबसे छोटी नदी है उद्गम सान की बात करें तो ये कालंदी परवत यमनोत्री उत्राखंड से आती है और हिमाचर प्रदेश की सबसे छोटी नदी है जैसे मैंने आपको भी बताया और सूरे देव से जो है इस नदी का प्रणानिक संबंध है यानि कि माना जाता है सूरे देव का संबंध और परवेश थान बात करें तो यमना नदी खोदरी माजरी सिर्व मौर मोस्ट इंपॉर्टन खोदरी माजरी बड़ा भरी आया थे पेपरों में हिमाचर प्रदेश में परवेश करती है और ताजे वाला जगा है हिमाचर को छोड़कर हर्याडा में ये परवेश कर जाती है य पॉंटा साइब की सिर्मौर की बात करें उसके मोकमपुर जगा के पास यमुना नदी में मिलती है। जो हैं गाओं जाखिलित के चान रूप दर्रे से की जो शिंकलाउस में जो हैं वो स्थित है। यह भी important question रहें ठीके जी नदीयों से जुड़े हुए question है यह one liner की form है यह हमारी अगली class में रहेंगे और इन question को हम कर लगाएंगे अगली class में और आपने क्या करना हैं इन questions को practice करना हैं ठीके जो मैंने पढ़ाया इसको ध्यान से सुनना है और अगली class में जरूर अपना answer देना है तो I hope कि आप सभी class में जो है अगली class को जरूर देखेंगे और उसमे maximum question लगाएंगे तब तक लिए अपना class क्यान रखीएगा जै हिंद जै भारत जै हिमाचल करेंगे टुरूर अपनमा देने भारत जै करेंगे तक दि झाल झाल